So hey guys welcome back to the channel and finally आ चुकी एक और न्यू TIPS AND TRICKS वाली वीडियो के साथ में। तो गाइस जैसा कि तुम सभी को पता होगा, अभी हमारे गेम में जो है ना कोई भी इवेंट नहीं है, कोई भी मोड नहीं है, तो खेलने में ना थोड़ा सा बोरिंग हो चुका है। तो ऐसे में जो Tdm है ना वो काफ़ी ज़्यादा लोग खेल रहे हो, और अगर तुम भी Tdm खेलते हो, तुम्हें भी Tdm में प्रो बनना है, बेसिकली तुम्हें Tdm बीस बनना है, एक Tdm player बनना है, तो भाई तुम्हें क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी पड़ेंगी जिससे तुम बेटर Tdm player बन पाओ। गाइस वो सारी चीज़ें जानने के लिए यार एंड तक जरूर से देखते रहना। अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। बाकी शुरू करते हैं वीडियो को without wasting any more time, let's get started. So guys यार बात करें अगर सबसे पहले पॉइंट की, जो तुम्हें Tdm player बनने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, वो तुम्हारा प्ले स्टाइल होता है। अब देखो जितने भी तुम Tdm player देखते हो ना, तुम स्टार कैप्टन को ले लो या फिर जो भी इंडियन Tdm players हैं उनको ले लो, गाइस वो जितने भी प्लेयर है ना वो कभी भी ओपन में जाके फाइट नहीं लेते, कभी भी जो है ना एनिमी को एडवांटेज नहीं देते है। वहाँ पे वो वेट करते हैं, एक जगह पे थोड़ा सा है ना होल्ड करते हैं, वेट करते हैं कि जैसे ही जो एनिमी है ना उनके रेंज में आएगा ना तब वो उससे फाइट लेंगे, या तो वो प्री पीक देंगे या फिर प्री फायर देने की कोशिश करता है। तो गाइस कभी भी है ना वो ओपन में जाके फाइट नहीं लेते हैं। यही सेम चीज तुम्हें करनी है गाइस, अगर तुम चाहते हो एक बेटर Tdm player बनना, तुम्हें एडवांटेज है ना एनिमी को नहीं देना है, एनिमी को ऐसी जगह पे तुम्हें बुलाना है जहां पे है ना तुम्हें एडवांटेज मिले और एनिमी को है ना वो डिसएडवांटेज मिले वहां पे। तो ये जो चीज है ना ये एक बेटर Tdm player बनने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगी तुम्हारी। तो गाइस अब जितने भी Tdm players है ना वो मुझसे रिलेट कर पाएंगे कि उन्हें एक साइड पे है ना खेलना ज़्यादा पसंद होता है। लाइक मुझे ना राइट साइड पे खेलना ज़्यादा पसंद है, अगर मैं लेफ्ट पे जाता हूँ ना तो उतना ज़्यादा कंफर्टेबल मैं फील नहीं करता हूँ, ऑल्दो मैं वहाँ पे भी ठीक ठाक खेल लेता हूँ, लेकिन अगर कंपेयर करें कि कौन सी साइड पे मुझे ज़्यादा मज़ा आता है तो वो राइट साइड होती है। तो तुम में से भी काफ़ी लोगों की है ना फेवरेट साइड होती होगी या फिर फेवरेट जो है ना प्लेस होती होगी। लाइक काफ़ी लोगों की है ना फेवरेट जो है ना जगह भी होती है Tdm मैप में। लाइक काफ़ी लोगों को इस ट्रेन में फाइट लेना पसंद होता है, काफ़ी लोग रैम्प पे खेलना पसंद करते हैं, काफ़ी लोग है ना मिडिल में जो एकदम जहाँ पे ऑम वगैरह मिलती है ना वहाँ पे खेलना पसंद करता है। तो तुम्हें क्या करना है ना गाइज, एनिमी को जैसे तैसे करके ना तुम्हें वहां पे बुलाना है, वहां पे तुम्हें फाइट्स लेनी है। अब ऑब्वियस सी बात है गाइज, वहां पे तुम्हारी ज्यादा अच्छी प्रैक्टिस है, वहां पे तुम अच्छे से खेलना जानते हो, तो वहां पे तुम अगर फाइट्स लोगे ना तो तुम ईजिली कोई भी वन we one है ना जल्दी से विन कर पाओगे। तो गाइज अभी फेवरेट जगह की तो बात कर ली जहाँ पे हम एडवांटेज में रहते हैं, लेकिन गाइज काफ़ी ज़्यादा जगह है ना ऐसी भी होती है जहाँ पे हम ज़्यादातर जो फाइट्स है ना वो लूज़ करते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग है ना भाई बहुत अच्छा खेलने लग चुके हैं। लाइक वो उछल उछल के मारते हैं भाई, मुझे तो काफ़ी बार समझ ही नहीं आता कि कैसे मार गया बंदा। तो जैसा कि मैंने तुम्हें फर्स्ट पॉइंट में बताया था कि मुझे लेफ्ट साइड में उतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं लगता है, तो मैं ट्राई करता हूँ कि वहाँ पे ना मैं कम से कम फाइट लूँ, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है वहाँ पे मैं ना ज़्यादा लूज़ करने वाला हूँ, क्योंकि मुझे वहाँ पे इतना ज़्यादा अच्छा खेलने में नहीं लगता है। एंड क्या पता भाई जो सामने वाला एनिमी हो ना उसकी वही साइड ज़्यादा अच्छी है, तो तुम्हें ये फिगर आउट करना पड़ेगा कि एनिमी ना कहाँ पे ज़्यादा बढ़िया तरीके से मार पा रहा है। एंड गाइस एक अच्छा Tdm player है ना भाई, वो एक बार अगर मैच खेल लेता है ना किसी भी बंदे के साथ में, तो उसे पता चल जाता है कि भाई ये बंदे का स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, इसका ईडीएस अच्छा है, इसका हिप फायर अच्छा है, इसका क्राउच एंड फायर अच्छा है। एंड गाइस ये चीज़ मैं बहुत अच्छे से कर पाता हूँ। ऐसा बहुत सी बार हुआ है कि मैं अच्छे अच्छे प्लेयर्स के सामने खेला हूँ, उनके साथ मैं फर्स्ट मैच खेलता हूँ, उनमें ज़्यादातर है ना लूज कर देता हूँ, लाइक एक दो किल से मैं हार जाता हूँ।
लेकिन जब भी मैं नेक्स्ट मैच खेलता हूँ ना गाइज, वो जो डिफरेंस है ना वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है एंड मैं बहुत सी बार है ना वो मैचेस को बहुत अच्छे तरीके से जीत पाता हूँ। तो गाइज पहले मैच में ही तुम सारी चीज़ें ट्राई कर सकते हो, बंदे को थोड़ा ऑब्जर्व करो, उसका प्ले स्टाइल जानने की कोशिश करो। अब बहुत सी बार एग्जाम्पल मैं तुम्हें देता हूँ, बहुत सी बार क्या होता है ना, अगर कोई ज़्यादा ही बंदा है ना तगड़ा ही फायर मार रहा होता है ना, तो मैं एक सेकंड के लिए अज्यूम करता हूँ कि ये शायद नॉन जायरो प्लेयर होगा या फिर कम सेंसी पे खेलता होगा। तो वहाँ पे मैं ट्राई करता हूँ कि मैं क्राउच एंड फायर करके जो है फाइट लूँ। एंड भाई क्या होता है, मैं वहाँ पे ज़्यादातर जो फाइट्स है ना वो विन करने लग जाता हूँ, या फिर मैं ट्राई करता हूँ कि ज़्यादातर है ना मैं प्रोन शॉट का यूज़ करूँ, क्योंकि जो नॉन जायरो प्लेयर्स है ना उनसे जो है ना क्राउच एंड फायर है ना वो थोड़ा सा है ना संभाला नहीं जाता है, क्योंकि जो उनका एम है वो इतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होता है। तो सपोज करो तुम अचानक से लेट जाते हो, कोई भी अगर जायरो प्लेयर रहेगा ना तो वो तो फट से अपना जो एम है ना वो नीचे शिफ्ट कर देगा जस्ट उसका फोन टिल्ट करके। लेकिन जो नॉन जायरो प्लेयर्स है ना उनका जो ये काम है ना इतना ज़्यादा स्मूथली, इतना ज़्यादा एक्यूरेटली नहीं हो पाता है। तो ज़्यादातर जो प्रोन शॉट्स है ना उसमें तुम विन कर पाते हो किसी भी नॉन जायरो प्लेयर के सामने। एंड काफ़ी लोग ऐसा भी खेलते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा कवर में खेलते हैं, तो मैं भी ये ट्राई करता हूँ कि मैं भी अभी कवर में खेलने लगता हूँ। वैसे बेसिकली तुम्हें पता होगा ना कि तुम्हारा एनिमी कैसे खेलता है, उसका प्ले स्टाइल क्या है, तो तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा आसानी होने वाली है। तुम्हें ऐसा लगेगा नहीं कि यार ये कौन सा जो मूव है ना आप करने वाला है। तुम कहीं ना कहीं है ना पहले ही पता लगा लोगे कि यार ये यहाँ से अभी एडीएस देने वाला है, यहाँ पे क्राउच एंड फायर करने वाला है। इसलिए गाइज ये वाला पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। गाइस ये वाला पॉइंट काफ़ी ज़्यादा कॉमन है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है ये, सिर्फ और सिर्फ Tdm में ही नहीं, किसी भी क्लोज रेंज फाइट में। तुम्हें ट्राई करना है कि गाइस प्री फायर में तुम जितना ज़्यादा डैमेज हो सकता है ना उतना ज़्यादा उसे डैमेज दे दो। अब यहाँ पे तुम देख सकते हो इस वाली क्लिप में मैंने पहले ही प्री फायर दिया, मुझे डैमेज तक नहीं हुआ और मैंने हेड वगैरह मार दिए, तो भाई कॉन्फिडेंस तो ईजिली बढ़ जाएगा तुम्हारा। गाइस अगर तुमने प्री फायर को मास्टर कर लिया तो नॉट ओनली इन Tdm, तुम क्लासिक्स में भी जो क्लोज रेंज है ना उसमें जो है मचाने वाले हो एकदम। और जो प्री फायर है ना गाइज वो इतनी ज़्यादा ईजी चीज़ नहीं है मास्टर करना, उसमें तुम्हें दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। लाइक तुम्हें कब बुलेट चलानी है, तुम्हें है ना एनिमी दिखने से पहले फायर करना होता है। लाइक तुम्हें पता होना चाहिए कि भाई ये एनिमी अभी यहाँ से निकलने वाला है। अब जैसा कि तुम मेरी जो सारी क्लिप्स है ना उनमें नोटिस करना कि मुझे एनिमी दिखने से पहले मैं फायर कर देता हूँ। अब ये वाली क्लिप देख लो एग्जाम्पल के लिए, मुझे पता था कि वो यहाँ से पीक लेने वाला है और मैं तैयार था एकदम, मतलब मैंने डैमेज लिए बिना ज़्यादा उसे ईजिली नॉक कर दिया। तो ये चीज़ होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब सेकंड चीज़ आती है क्रॉसर प्लेसमेंट। वैसे देखो अभी तुमने ये तो पता कर लिया कि एनिमी कहाँ से निकलने वाला है, लेकिन ये पता करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर एनिमी यहाँ से निकलेगा तो उसका जो हेड लेवल है ना वो क्या होगा, ताकि जो तुम्हें ना हेड शॉट्स है ना वो ज़्यादा मार पाओ एंड वो फाइट को और भी ज़्यादा ईजिली विन कर पाओ। तो ऐसे में प्री फायर को मास्टर करना थोड़ी सी मुश्किल चीज़ है, लेकिन गाइस अगर इसे तुम मास्टर कर लेते हो ना भाई तो Tdm ही नहीं सिर्फ तुम क्लासिक में भी ऐसा गेम प्ले ला सकते हो। अब यहाँ पे ये क्लच तुम देखोगे ना, यहाँ पे बस मैं प्री फायर यूज़ करता हूँ, तुम देखते जाओ बस। बाकी ये क्लच पसंद आता है तो तुम लाइक कर देना वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.
Shot बे Mew2 shot बे।
Excellent work.